ओके, तो अब मैं आपको सीधे इजराइल ले चलता हूं। वहां से मेरे साथ बेरशेवा से स्वेता तृष्णा जुड़ी हैं। श्वेता वहां एक स्टूडेंट हैं और Ben Gurion University में पढ़ाई कर रही हैं। श्वेता, सुन पा रही हैं मुझे?
जी।
ओके, पहले तो आप मुझे बताइए, आप ठीक हैं? पिछले कुछ दिनों से बाकी स्टूडेंट्स वहां ठीक हैं?
हाँ, हमारी सिटी अभी प्रेजेंटली ठीक है, बट लाइक जो स्टूडेंट्स टेल अवीव वगैरह में है, टेल अवीव जेरूसलम में है, उनके यहाँ कल तक रॉकेट आ रहे थे एंड हमारे यहाँ सैटरडे सबसे ज्यादा था। आज बस एक ही रॉकेट अटैक था। तो एज ऑफ now बेरशेवा में सब ठीक है, बट बहुत सारे स्टूडेंट्स काफी बॉर्डर एरियाज के प्लेसेस में भी हैं, टेल अवीव में भी हैं, जेरूसलम में भी हैं, तो काफी स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे इंडियन स्टूडेंट्स जो कि ऑलमोस्ट लाइक उनके यहाँ अटैक काफी ज्यादा हो रहे हैं।
तो आपस में आपके कोई ग्रुप्स बने हुए हैं, WhatsApp group, social media group, आपकी बातचीत होती रहती है, शेयर करते रहते हैं इंफॉर्मेशन?
जी जी, अ, पूरे इंडियंस जितने बे- इसराइल में हैं सबका एक व्हाट्सएप ग्रुप है, तीन चार ग्रुप्स हैं जहाँ पे सारे इंफॉर्मेशन एंड अपडेट्स आते रहती हैं। So we are all connected.
okay, कितने स्टूडेंट्स होंगे वहां इजराइल में इंडिया के?
हम मेरी अपनी यूनिवर्सिटी में 400 से 400 के आसपास स्टूडेंट्स हैं and almost I guess four K के अराउंड, फोर थाउजेंड अराउंड स्टूडेंट्स तो डेफिनेटली होंगे, because बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं।
ओके, हाँ, और हमें हाँ, और कुछ एम्बेसी के ऑफिशियल्स को कोट करते हुए मीडिया में खबरें छप रही थी कि करीब अट्ठारह हजार से ज्यादा वहां पर इंडियंस भी हैं। तो क्या वो आपकी, हाँ, आपकी इंफॉर्मेशन है, वो सब ठीक हैं या उनको कहीं वहां से इवैक्यूएट करके या वो खुद अपनी जगह से जा रहे हैं?
या एज पर नाउ लाइक काफी इंडियंस यहाँ पे एज वर्किंग भी हैं, लाइक एज अ नर्स काफी लोग काम कर रहे हैं एंड एवरीथिंग, बहुत सारे जगह से इंडिया में। सो वो लोगों के एजेंसीज उनको इवैक्यूएट कर रही है, लाइक जो इनको यहाँ पे भेजती हैं वो इवैक्यूएट करवा रही है। तो आ, हम हम जितना एम्बेसी से टच में है, एम्बेसी के हिसाब से इतना ही है कि अगर सिचुएशन खराब होती है तो हम इवैक्यूएट कराए, कराएंगे, but as of now embassy का कोई ऐसा प्लान हमें पता नहीं लगा है ना हमें अ, ये पता है एज पर स्टूडेंट्स की गवर्नमेंट का क्या प्लान है हमें प्रोटेक्ट करने के लिए अगर सिचुएशन खराब होती है तो।
ओके, तो
लाइक स्टूडेंट्स कोलेटरल डैमेज में तो नहीं आने चाहिए।
एब्सोल्युटली। और आपकी आपकी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई चल रही है या अभी बंद है?
तो अभी यूनिवर्सिटीज खुली है, अ, अभी जस्ट रिसेंटली खुली है एंड क्लासेस नहीं हो रही हैं, just like minimum research work and all हो रहा है। अ, बाकी धीरे धीरे चीजें बैक टू नॉर्मल जा रही हैं, एटलीस्ट मेरी सिटी में। I won't like I can't say about other cities, but at least मेरी सिटी में हो रहा है।
तो ये जो हाँ, तो, तो ये जो ये बेरशेवा है, ये बॉर्डर से कितना दूर है?
एक डेढ़ घंटे की दूरी पे है।
हाँ, तो ज्यादा दूर नहीं हुआ मतलब ना, एक डेढ़ घंटा बहुत ज्यादा दूर नहीं है।
Yeah.
या दूर नहीं है, दैट्स ट्रू।
तो जब रॉकेट वगैरह आते हैं तो जाहिर है वहां तो एकदम सब डर जाते होंगे। क्या होता है उस समय जब रॉकेट आता है?
जब रॉकेट्स आते हैं तो यहाँ पे हर शहर सर्टेन एरियाज में डिवाइडेड होता है एंड सर्टेन एरियाज के लिए लाउड सायरन्स होते हैं। तो रॉकेट आने के तीस चालीस सेकंड्स पहले वो सायरन्स बजते हैं, जिसमें हम इंस्ट्रक्ट हमें इंस्ट्रक्शंस होती है कि हमें बंकर्स के अंदर जाना है, which is underground. So as per the instructions हम बंकर्स के अंदर जाते हैं जब भी ये सायरन्स बजते हैं। और हमारे पास ऐप्स भी होते हैं, उनमें भी अलार्म बजना चालू हो जाता है एंड वो एरिया दिखा देते हैं कि कौन से एरिया में पड़ रहा है सबसे ज्यादा रॉकेट।
ओके, तो आप जहां रहते हैं वो हॉस्टल है या आप प्राइवेट अकोमोडेशन लेके रहते हैं?
सो
आप हाँ
हॉस्टल, कुछ स्टूडेंट्स हॉस्टल में रहते हैं, जैसे मैं हॉस्टल में हूँ, एंड कुछ स्टूडेंट्स प्राइवेटली भी रहते हैं।
ओके, तो ये जो बंकर आप बता रहे हैं ये हॉस्टल के नीचे बना है या प्राइवेट घरों के नीचे भी बने हुए हैं?
यहाँ पे हर जितने भी सेटलमेंट्स हैं, जितने भी हॉस्टल्स हो या प्राइवेट घर हो, सबके टेन मीटर्स ट्वेंटी मीटर्स के पास में बंकर्स होते हैं, शेल्टर रूम्स होते हैं। सो सब लोग शेल्टर रूम्स में जा सकते हैं। जैसे हमारे अपार्टमेंट हॉस्टल्स में अ, एक अपार्टमेंट दो अपार्टमेंट के लिए एक बड़ा सा शेल्टर रूम होता है, जहाँ पे almost fifty to hundred people can accommodate.
तो वो जमीन के नीचे होता है बंकर, तो मतलब अंदर ही हुआ ना?
या दैट इज अंडरग्राउंड. हाँ, वो अंडरग्राउंड होता है।
तो कितना नीचे होता है? सीढ़ियां उतरनी पड़ती हैं या लिफ्ट होती है, कैसे होता है?
हाँ, नहीं नहीं, लिफ्ट नहीं, सीढ़ियाँ होती हैं, सीढ़ियाँ होती है, दो फ्लोर नीचे होता है।
दो फ्लोर नीचे होता है। ओके, और वहां क्या क्या इंतजाम होते हैं बंकर में?
जी। बेसिक अम्यूनिटीज, जो बेसिक चीजें जैसे वॉशरूम्स हो गए एंड पानी की सुविधा एंड लाइक अगर, बट हमें इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि अगर बंकर्स में ज्यादा टाइम रहना पड़ रहा है, वो हमें पहले इंस्ट्रक्शंस मिल जाते हैं, तो हमें ये इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि आप स्टॉक अप कर लो खाना वगैरह, and basic amenities like washrooms and all and पानी होता ही है वहाँ पे।
हम्म ओके, अब जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं और जो इंडियन कम्युनिटी जिससे आप टच में हैं, उनका क्या मानना है वहां पर जो हमास ने अटैक किया, फिर अब जो इसराइल रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स कर रहा है, किसको सही गलत मान रहे हैं वहां पर इंडियन कम्युनिटी के लोग जिनसे आपकी बातचीत होती है?
अम, सबका एक्चुअली पॉलिटिकल ओपिनियन जितना नहीं है, बट सबका ये ओपिनियन जरूर है कि अगर सिचुएशन खराब होती है तो हमारी कंट्री हमें कैसे प्रोटेक्ट करेगी। That is the prime concern, क्योंकि हम स्टूडेंट्स हैं, हमें पॉलिटिकल एसोसिएशन से इतना ये नहीं है, हमारा तो सिर्फ इतना ही है कि हमें हमारी कंट्री एटलीस्ट प्रोटेक्ट कर ले if it is coming to a big state of war.
hmm हम्म
And हमारी हमारे गवर्नमेंट की और हमारे एम्बेसी का क्या प्लान है हमें प्रोटेक्ट करने का। तो प्राइम कंसर्न अमाउंग स्टूडेंट्स यही है।
हाँ, और जब वो और जब वो पहला जब पहला अटैक हमास का हुआ था तब तो इसराइल भी obviously everybody was taken by surprise.
या
तो तो आप उस समय आपको कैसे क्या इंफॉर्मेशन मिली थी जब वो अचानक अटैक हुआ था तब?
हमें उससे प्रायर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी, हम लोग उठे ही सायरन की आवाज से थे। हमें कोई प्रीवियस इन्फॉर्मेशन नहीं थी या समथिंग। जैसे सारे इसराइलीज के साथ हो रहा था वैसे ही हमारे साथ ही हुआ है।
ओके।
हम उठे ही सायरन की आवाज से हैं, तो it's the same, it's just that कि हम इतने खतरे में नहीं हैं जितने वो लोग हैं, क्योंकि वो वो लोग मेजरली टारगेटेड हैं। हम स्टिल प्रोटेक्टेड स्पेसेस में रहते हैं एंड कोशिश करते हैं कि हम विजिलेंट रहे as per the embassy instructions.
Indians मतलब आप कह रही हैं ज्यादा सेफ महसूस करते हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं कि इंडियन सेफ महसूस करते हैं, because terrorist Indian या जूइश नहीं देख रहे हैं, वो सबको मार रहे हैं। बट हाँ, हम अपनी सेफ्टी हम अपनी सेफ्टी अपने हाथ में रख के चल रहे हैं।
बिल्कुल सही है। हम्म
जैसे हमारे इंस्ट्रक्शंस हैं हम उसी को फॉलो करते हैं, यूनिवर्सिटी की तरफ से, एम्बेसी की तरफ से।
बिल्कुल सही है। और जब आ, और जब जैसे रॉकेट आता है तो वो देखता थोड़े है कि वो कहाँ गिरेगा। और एग्जैक्टली।
एग्जैक्टली।
शिवकांत जी, क्या ये?